सागर जुले के सुर्खी विधान सभा छेत्र के राहतगड में छात्र निता अंकित अग्रवाल के नर्याततों में सम्मेलन आयोजित किया गया इसमें 1980 से 2020 तक के छात्र सम्मेलित हुए कारिकर में नव मतदाताओं का सम्मान किया गया और सड़सिता दिलाई गई आगा में 3 नवंबर को अधिक से अधिक मतदान करवाने की अपिल की गई कारिकर में बालागाट सांसा धाल सेन विसेन भाशपा प्रत्याशिक गोविन सियर राशपुत सहीत कई पदाधिकारी मौजुद थे राहतगड से सल्मान कुरेशी की रिपोर्ट यह हमें चिंदा करने की आउसक्ता है कि भारतमा की जैकारे को बुलंद करना है भारतमा की जैकारे को हम सब मिलकर के बोले राहतगड के अंदर भारतमाता की जै बुलंद रहे राहतगड के अंदर बंदे मात्रम का गान बुलंद रहे इसलिए कोंग्रेज को यहां की मूदडी खानी पड़े अब सबको प्रणों प्रण से जुटने कि आउसका आँ अब तरू यह चुनाओ गोवन सिंगी का चुनाओ नहीं है यह चुनाओ एकोले भारती इंद-पारिटी का चुनाओ नहीं है यह चुनाओ । हरãy pense युवा का चुनाओ है हर क empres नागरिक का चुनाओ है हर इस माता बेहन का चुनाओ है जो भारत को बिस ब्रुबड़ बनाना चाहतए है। भारत को परंबेहस़ाली बनाना चाहते है। पर भारत माता की जाओढ़ कोन प्रवाइब प्रवाइब दो पूजने की संज़केती है भारत में महला को द्रगा लक्षी में सरुस्ति कहा गया है तो कैसे आप महलाओं का आप बाद कर सकते हैं और निश्य स्टोर पर आने वाली तीन तारी को एमेला सकती काली का रूप धर के इतने बटन दवाएगी तने बटन कमल के फूल के दवाएगी कि आप पर अपने आइटम बन जाएंगे कमला जी इसलिए समाई की मर्यादा है चंद सब्दों के साथ मैं कुछी समाई के साथ अपनी बात को समात करूँगा मित्रो मेरा आप सबसे विशेश दोर पर आप गया है कि भारत माता के लिए लड़ने वाली पार्टी बंदे मातरम के लिए लड़ने वाली पार्टी लड़ने बाली है नहीं भारत माता की जय के लिए अपने प्राणों की आहूती देने वाली पार्टी यदि कोई है तो भारती चंता पार्टी है मित्रू इसलिए जब राम मंदर की बात आती है तो यही कोंग्रेस के लोग है ज राम की अस्टित्त को नकालते देमित्रूं को एक बोट ना दे ताब इनकों समझे में आएगा कि राम को कालक ने भालक बोलना कितना बड़ा पाप है इसलिए हम सब को यहां से प्रणो संकर्प लेकर के जाने किया सकता है कि जो हमारे राम को नहीं मानता जो हमारी भालत राम को नहीं मानता उनको के हम अपना बोट देंगे देंगे क्या उनको गोट तो बहुत दूरे उनको हमें अपने दरवाजे बचाने होने तक नहीं देना चाहिए जब भगवान राम को पाप को मुक्त करना था जब भगवान राम को दुराचारियों को आतंद को मुक्त करना था जब भगवान राम को इस धर्ती पाबन धर्ती को राक्षसों के पाप से मुक्त करना था तो भगवान राम ने दसरत के एक आग्राए पर राजपाट को छोड़ करके दर्दर भटक करके रावड भी लाक्षस भीन इस धर्ती को आतंद को पिया था ठीक बैसे हमारे कोविन सिंग राजपुर के उस राम की भाती है और सिंधिया जी हमारे आज दसरत के रूप में है जोनोंने एक पाप और आतम किसे बली हुई सरकार को मिटाने के लिए अपना ये जी बार में एक बार की आकरा में सिंधिया जी के राजपार्ट को छोड़कर के बन कियों निकल गए और राजपुर की चलने वाली उस संस्ता को नकाल दिया मित्रों हेलो फ्रैंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले